हलो दोस्तों ये हम किचन की जो कैबनेट होती नीचे वाली ग्रेनाइट के अंदर हमने इसमें सुरा किये हैं इसके अंदर नया जुगार आया है वो भी जैपूर के अंदर मिल रहा है तो मैं दिखाता हूँ ये हैं मतलब बोल्ट है ये नट इसको बोलते हैं फीमेल इसके अंदर आता नट लगाने का दूसरी तब से इसको इधर से डालते हैं उदर से नट कस जाता है इसका जो डेमू है मैं आपको दिखाता हूँ हमने एक पल्ला लगाया है पल्ले की जो चोड़ाई है वो करीब 20 इंची हाइट जो है इसकी 28 इंची मैक्सिमम होती है प्रोफाइल लगा के 29 इंची का है तो ये लग रहे है इसके अंदर वो जो नट है ये वाले मेल फेमेल वाले अभी जो है इसके अंदर सिंगल लगाया हुआ है और सिंगल पर ही ये पूरा पल्ला जो है रुगरा इसके अंदर और पूरा वजन लेता है पांस से छे केजी का दरवाजा जो है हम इसके उपर चला सकते हैं इसकी वागी जानकारी के लिए आप कमेंट कर सकते हैं ये जैपुर के अंदर मिल रहे हैं अभी बाकी दिल्ली गुड़गाओं के अंदर हमें अभी तक नहीं मिले हैं ना ही इसकी कोई वह आई है ये अधर से वह डाल देया है इसकी याधर से डाल ले या तो इदर से लग जाता है यह जो है इसके अंदर क्या है इसकी लाइट भी लगा सकते हैं जिससे की लाइफ और बढ़ जाएगी company इसकी जो है कबसे की अपनी अपनी अलग होती है किसी के पास में कौन सी मिलती है को रर कोई अलग-अलग यूज़ करता है तो यह जो है चीज आपको कैसी लगी मैं आपको देखाता हूं इसका size आता है एक इंची से लेके सबा इंची तक इसका size आता है शेज़ इसको हम अगर जादे बड़ा होता हुए बढ़ा होता हुए इसको हम छिश्क principio 4 mm काट सकते हैं क्योंकि इसके अंदर जो चोंडी ऊती है ये वाली ये जो चोंडी होती है थिर इनको काटने से क्या होता है इसके अंदर प्रोब्लम आती है, हम इसको काटेंगे न, ये वाला कटेगा, तो इसके अंदर अंदर तक कितनी चूणी है ये पता नहीं है, लगबख सीख से में हम तो मेरे को यहां सी दीख रहे हैं कैमरे के अंदर ही, वाकि आप बताना कैसा लगाई है, वाकि जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, ये अभी फिलाल हम जैकुर में हमारी सेट चल रही है, तो बहाँ पर है ये, बागी गुड़गाओं में चलती है, हमारी सेट दिल्ली में भी चलती है, तो दिल्ली में अभी तक हमें किसी भी सोप पे इस चीज के लिए अडवाइस नह करते हैं, तो आप सोचो के कैसे चलेंगे इस दोड़ पर, तो इसलिए बहुत ढूंड के ये चीज हमको मिली है, सुराह हमने ओ लेड़ी कर दी है, इनके अंदर इसके अंदर ये लगा के काम खतम हो जागा, तो ये जानकारी कैसी लगी कमेंट जरूर करें,